किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़, आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। आजकल मार्केट में कई कंपनियों के अच्छे अच्छे कीटनाशक उपलब्ध हैं, तो हमें कौन से कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए ये चूज़ करने में हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डव एग्रोसाइंस की डेलीगेट और Fmc की कोराजन में से अच्छी कीटनाशक कौन सी हैं, हम डेलीगेट डालें या कोराजन। वीडियो में आगे हम इन दोनों दवाओं के टेक्निकल, क्रॉप स्प्रे, ये कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करती हैं, इसका सही डोज व इनकी प्राइस के बारे में बात करके निष्कर्ष निकालेंगे कि इन दोनों में से अच्छा कीटनाशक कौन सा है। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। अब हम इन दोनों दवाओं के बारे में एक एक करके स्पेशल बात करते हैं, फिर बात करेंगे कि इनमें से बेस्ट कौन सी है। सबसे पहले बात करते हैं डेलीगेट की। तो डेलीगेट में टेक्निकल होता है स्पिनेटोरम 11.7%। डेलीगेट ऐसी फॉर्मूलेशन में होती है। डेलीगेट एक ग्रीन लेबल की कीटनाशक है और यह मधुमक्खियों को भी नुकसान पहुंचाती है, इसलिए इसका प्रयोग आप फ्लावरिंग स्टेज में ना करें। फ्लावरिंग स्टेज से पहले या बाद में आप कभी भी इसका स्प्रे कर सकते हैं। अगर क्रॉप स्प्रे की बात करें तो डेलीगेट का प्रयोग आप सोयाबीन, मक्का, पत्ता गोभी, टमाटर, कपास, प्याज, लहसुन, स्ट्रॉबेरी, एप्पल, उड़द, मूंग, राहर, मटर, धान व सब्जी वर्गीय फसलों में कर सकते हैं। अगर इंसेक्ट कंट्रोल की बात करें तो डेलीगेट रस चूसक व चबाने वाले कीटों दोनों को कंट्रोल करती हैं। यह मुख्य रूप से अमेरिकन इल्ली, तंबाकू इल्ली, पत्ता लपेट, तना छेदक, बाल वर्म, पिंक वर्म, फल छेदक, कटरपिलर, सफ़ेद मक्खी, थ्रिप्स, एपिड, जैसिड, माहू, तेला, लीफ माइनर, ब्राउन प्लांट hopper को कंट्रोल करती हैं। अब डोज की बात करें तो किसान इसके डोज को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। कंपनी के अनुसार इसका डोज 180 एम एल प्रति एकड़ है, लेकिन 180 एम एल प्रति एकड़ अगर किसान प्रयोग करेंगे तो खर्चा काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए सिर्फ 80 एम एल प्रति एकड़ में भी इसका शानदार रिजल्ट मिलता है। तो आप एक एकड़ में 80 एम एल का प्रयोग करें और 15 लीटर वाले स्प्रे पंप में 8 एम एल। अगर प्राइस की बात करें तो 80 एम एल की प्राइस 1100 से 1200 रुपये के आसपास है, मतलब कि ये काफ़ी महंगी कीटनाशक है। अब बात करते हैं कि कोराजन की, तो कोराजन में टेक्निकल होता है क्लोरेंट्रानिलिप्रोल अठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत एस सी। कोराजन एक systematic and broad spectrum insecticide है। इसका प्रयोग आप सोयाबीन, धान, पत्ता गोभी, गन्ना, टमाटर, मिर्च, बैंगन, अरहर, चना, उड़द, करेला, भिंडी, मक्का और मूंगफली में कर सकते हैं। कोराजन मुख्य रूप से तना छेदक, पत्ता मोड़क, चमकीले पतंग, दीमक, अमेरिकन सुंडी, तंबाकू इल्ली, धब्बेदार सुंडी, सेमी लूपर इल्ली, तना छेदक, फल छेदक, फल मक्खी, तना मक्खी, गर्डल बीटल, गुलाबी तना छेदक, कपास की सुंडी और फाल आर्मी वर्म को कंट्रोल कर लेती हैं। Coragen का डोज रखना है मतलब साठ एम एल प्रति एकड़ और साठ एम एल की ऑनलाइन प्राइस है नौ सौ पचास रुपये के आसपास, यानी कि एक एकड़ में नौ सौ से नौ सौ पचास रुपये के आसपास का खर्च आएगा। चलिए अब बात करते हैं कि डेलीगेट डाले या कोराजन। तो रिजल्ट तो दोनों कीटनाशक का काफ़ी शानदार मिलता है, लेकिन डेलीगेट उन सभी कीटों को तो कंट्रोल करती ही है जिन कीटों को कोराजन करती है, साथ ही रस चूसक कीटों को भी कंट्रोल कर लेती हैं। इसलिए अगर आप डेलीगेट का प्रयोग करोगे तो आपको रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए कोई अलग दवाई नहीं मिलाना पड़ेगी। तो मेरे हिसाब से तो डेलीगेट अच्छी कीटनाशक है, लेकिन इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।